Hello everyone, I am Amit Tiwari from tiwari.net और ये है हमारी On-Page SEO Series का फिफ्थ पार्ट। आज के इस वीडियो में हम हेडिंग्स के ऊपर बात करेंगे जो आप अपने पेज के मेन कंटेंट में यूज करते हैं। इस सीरीज में इससे पहले चार पार्ट आ चुके हैं और इन चारों पार्ट्स के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिखाई देंगे और आपको playlist का लिंक जो है वो इस वीडियो के टॉप राइट कॉर्नर में भी झांकता हुआ दिखाई दे रहा होगा। आप वहां पर जाकर इस सीरीज को कंप्लीटली देख सकते हैं। इसके अलावा On-Page SEO Series से पहले हमने जनवरी में इमेज SEO Series की थी जिसके छह सात वीडियोस हैं। उन वीडियोस को भी आप जरूर देख सकते हैं ताकि आप अपनी वेबसाइट के सबसे हैवी पार्ट यानी कि इमेजेस को एकदम चकाचक कर सकें, ऑप्टिमाइज कर सकें SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलते हैं और देखते हैं हेडिंग्स को। Heading tags एक तरह के HTML टैग होते हैं जो एक से लेकर छह तक के सीक्वेंस में मिलते हैं, यानी कि H one, two, three, four, five, six. Heading tags आपके पेज के कंटेंट को स्ट्रक्चर प्रोवाइड करते हैं, उसके लिए स्केलेटन का काम करते हैं और आप इन हेडिंग्स के जरिए अपने कंटेंट को फॉर्मेट कर सकते हैं, उसको अच्छा बना सकते हैं, रीडेबल बना सकते हैं, उसको समझना आसान हो जाता है। Heading tags आपके SEO के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं बिकॉज जैसा कि हमने पिछले वीडियो में बात की थी कि जब कभी गूगल आपके दिए हुए मेटा टाइटल या डिस्क्रिप्शन को यूज़ नहीं करता है, उससे खुश नहीं होता है, तो आपके पेज के अंदर मौजूद इन H1 से लेकर 6 तक के एलिमेंट्स के बेस पर आपके इस पेज के टाइटल को बना सकता है, डिस्क्रिप्शन को बना सकता है और ये करता रहता है। सो अगर आपके पेज के H one, two, three, four, five, six ये heading tags ऑप्टिमाइज नहीं है, ये सही से आपने यूज नहीं किए हैं, तो आपके पेज का जो टाइटल है और डिस्क्रिप्शन है उसके भी अच्छे होने के चांसेस खराब हो जाते हैं। सो हम इन्हें एक एक करके देखते हैं और साथ ही में जानते हैं कि आखिर H one, two, three, four, five, six ये सब कहां कहां यूज करने चाहिए और पेज में कितनी बार यूज करने चाहिए। ये कॉमन क्वेश्चन है जिसे लोग पूछते हैं कि आखिर इसे कितनी बार यूज करना चाहिए। सो सबसे पहले देखते हैं H1 को। H1 आपके पेज पर एक ही बार यूज किया जाना चाहिए। ऐसा क्यों होता है? बिकॉज H1 आपके पेज का टाइटल है। जब कभी आप वर्डप्रेस वेबसाइट पर फॉर एग्जाम्पल अपना पोस्ट लिखना शुरू करते हैं, जब आप पोस्ट को टाइटल देते हैं, जैसे यहां पर टाइटल नाम से दिखाया जा रहा है, ये एक्चुअली में टाइटल नहीं होता है। जो आपके पेज का मेटा टाइटल या टाइटल जो भी नाम दें वो जो है वो इसके बेस पर बनाया जाता है, बट ये टाइटल है नहीं, ये है H1। जब आपका पेज पब्लिश किया जाएगा तो ये H1 की तरह आपके पेज पर टॉप में दिखाई देगा और आपके पेज का नाम, आपके पेज का टाइटल एक ही हो सकता है। तो ये अपने आप में थोड़ी सी कंफ्यूजिंग चीज है। आपको पोस्ट टाइटल बताया जा रहा है, आपसे कहा जा रहा है कि आप पोस्ट टाइटल यहां पर सेट कर रहे हैं, बट ये एक्चुअली में पेज पर जब दिखाई देता है तो ये H1 की तरह दिखाई देता है। नाउ ऐसा क्यों है? इसका रीजन है कि जो H1 है और टाइटल है, इन दोनों का बहुत आपस में सिमिलर होना जरूरी है। इसीलिए जो भी आप टाइटल वर्डप्रेस पर पोस्ट करते वक्त देते हैं उसी के बेस पर वर्डप्रेस प्लेटफॉर्म अपने आप मेटा टाइटल भी डिसाइड कर लेता है, वहीं पर कॉपी पेस्ट कर देता है। बट एक अच्छी प्रैक्टिस ये है कि आपको अपने H1 को और अपने टाइटल को दोनों को सिमिलर रखना चाहिए, लेकिन सेम नहीं रखना चाहिए। सो, आकर देखते हैं H1 को वाइल्ड में रियल वर्ल्ड वेबसाइट में कैसे यूज किया जा रहा है। यहाँ पर ये जो पेज है वो है वीजा प्रोसेस के बारे में, एंट्री प्रोसेस URL का नाम है यहाँ पर।
और अगर इस page पर हम थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हैं, यहाँ पर आपको सबसे पहले इमेज दिखाई दे रही है और यहाँ पर जो सबसे पहला टेक्स्ट है, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टेक्स्ट दिखाई दे रहा है, एक नज़र में दिखाई दे रहा है, वो है entry and visa process. Now it's a good ranking, अच्छा आर्टिकल है। अगर इसके ऊपर हम राइट क्लिक करके इसको इंस्पेक्ट करें तो हम देख सकते हैं कि ये किस टाइप का आखिर कंटेंट है। ये h1 tag है यहाँ पर, ओके, इसको क्लास यहाँ पर h2 जरूर दिया गया है, बट ये क्लास h2 दिया गया है ताकि इसको h2 वाले स्टाइल में लिखा जा सके। बट बेसिकली ये जो टैग है ये h1 है। यहाँ पर जो क्लोजिंग टैग यहाँ पर दिखाई दे रहा है वो आपको h1 दिखाई दे रहा है। सो, ये जो पूरे page का जो जिस्ट है, इस पूरे page का पर्पस है, वो है एंट्री यानी कि वीजा की प्रोसेस को समझाना, और इसीलिए यहाँ पर इसका H1 entry and visa process दिया गया है, जो इस page के पर्पस को अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर रहा है। सो, आपके page का h1 सिर्फ एक ही हो सकता है, वो है आपके page को समराइज करता हुआ एक ऐसा फ्रेज, एक ऐसा सेंटेंस जो आपके page को अच्छे से रिप्रेजेंट करता है। अगर आपका टाइटल नहीं यूज किया जाएगा तो आपका h1 title की जगह यूज किया जा सकता है सर्च रिजल्ट्स page में, आपको ध्यान में रखने की जरूरत है। सो h1 एक हो गया, लेकिन इसके बाद h2 कितने होने चाहिए? वेल, h2 आपके page के बहुत स्ट्रांग एलिमेंट्स हैं। h2 ही वो एलिमेंट्स हैं जो आपके page को एक मोटा मोटा स्ट्रक्चर देने वाले हैं। जो आपके page का स्केलेटन है वो h2 से बनता है और h3 उसके लिए बनती है मसल्स। तो h2 के अंदर आप अपने page के जो मेजर पार्ट है उन्हें डिसाइड कर सकते हैं। हम एग्जाम्पल थोड़ी देर में देखेंगे कंप्यूटर स्क्रीन पर जाकर, लेकिन अभी अगर हम देखना चाहें तो h2 हमेशा आपके page में कम से कम तीन से लेकर पांच के बीच में होने चाहिए। अगर पांच से ज्यादा h2 आपको यूज करने पड़ते हैं तो इसका मतलब है कि या तो आपके page का जो टॉपिक है वो बहुत ज्यादा वेरिड है, या फिर आपने अपने page में एक लिस्टिकल आर्टिकल बनाया हुआ है जिस लिस्टिकल आर्टिकल में आप h2 को ज्यादा नंबर में यूज कर सकते हैं। बट अगर एक नॉर्मल आर्टिकल है, एक नॉर्मल पीस है और वहां पर आपको पांच से ज्यादा h2 use करने की जरूरत पड़ रही है, तो इसका मतलब है कि आपका कंटेंट जो है वो कुछ अपने कीवर्ड से भटक रहा है और या फिर कीवर्ड बहुत ज्यादा वाइड है। तो हम वापस आ चुके हैं अपने सेम वीजा वाले page के ऊपर। आज जर्मनी का वीजा लेके मानेंगे। हमने देखा था अभी यहाँ पर इस page पर हमारा h1 क्या है, ये वाला जो टेक्स्ट है ये h1 है, ये वीजा के प्रोसेस को समझा रहा है। नाउ h2 क्या क्या हो सकता है? सो, इस page का पर्पस क्या है? वीजा की प्रोसेस को समझाना, और वीजा का प्रोसेस टफ होता है, उसमें बहुत सारे स्टेप्स होंगे, राइट? सो इस page पर जो डिटेल्स होंगी उन पर इन्हीं वीजा प्रोसेस की जो स्टेप्स होंगी उनको ही समझाया जाएगा, राइट? नेचुरल सा अंडरस्टैंडिंग यहाँ पर डेवलप हो रही है ना। तो अगर हम यहाँ पर इस page पर नीचे की तरफ आते हैं तो आपको बहुत सारे स्टेप्स दिखाई दे रहे हैं। Step one, checking the requirements, step two something else, step three, then इसके बाद स्टेप फोर, then इसके बाद स्टेप फाइव। तो अगर हम यहाँ पर आकर देखें कि ये स्टेप आखिर में किस टाइप का टेक्स्ट है, इंस्पेक्ट बटन पर क्लिक करता हूं मैं, ये है हमारा H2। ग्रेट। स्टेप टू क्या है? H2 again, right? Then step three क्या है? Let's see, ये भी H2 है। ओके, सो कोई हैरानी की बात नहीं है कि हमारे जो इस page का पर्पस है वो है वीज़ा की प्रोसेस को समझाना, और वीज़ा की प्रोसेस को आप कई सारे स्टेप्स में ही समझा सकते हैं। जितने भी स्टेप्स लेने हैं वीज़ा को अचीव करने के लिए, उसको हासिल करने के लिए, उन्हीं सारे स्टेप्स को हम H2 के अंदर एक्सप्लेन कर रहे हैं। नाउ एक दूसरा एग्जांपल भी देख लेते हैं, शायद एक एग्जांपल से अच्छी तरीके से चीज़ें क्लियर ना हो। तो यहाँ पर हमारे पास एक दूसरा page है जो डिटॉक्स, वेट लॉस के लिए जो डिटॉक्स जूसेस, डिटॉक्स ड्रिंक लोग यूज़ करते हैं, उसके बारे में ये page है। और यहाँ पर इस page में हम देखें, हम बात कर रहे हैं वेट लॉस के लिए डिटॉक्स ड्रिंक के बारे में। सो डिटॉक्स ड्रिंक के क्या-क्या यूज़ हो सकते हैं, राइट, क्या होता है ये, इसका यूज़ कुछ है भी या नहीं है, इन सभी बातों के बारे में ही बात हो सकती है इस आर्टिकल में, राइट। एक बार इस आर्टिकल को हम कंप्लीटली देख जाते हैं। टॉपिक हमने देख लिया है, क्या है, weight loss with detox water. Now यहाँ पर detox for weight loss, detox water for weight loss, ये पहला एक हेडिंग है और इस हेडिंग के अंदर बताया गया है कि आखिर जो डिटॉक्स वाटर है वो वेट लॉस को कैसे कैसे हेल्प कर सकता है, राइट। इसके बाद कुछ और टेक्स्ट है, इसे छोड़ देते हैं। यहाँ पर दूसरी हेडिंग आ जाती है important, how to make detox water for weight loss. तो वेट लॉस के लिए डिटॉक्स वाटर चलता है या नहीं चलता है, ये आपने सबसे पहले देख लिया। इसके बाद दोबारा यही page, यही आर्टिकल बता रहा है कि कैसे बनाना है, ओके। एंड then इसके बाद उसे कब पीना है, बना तो लिया आपने लेकिन एक साथ पूरा नहीं पी जाना है, राइट। कैसे पीना है, कितने टाइम पर पीना है, कितना कितना पीना है, ये भी बात होगी। और then इसके बाद डिटॉक्स ड्रिंक के और क्या बेनिफिट हो सकते हैं, ये इसी एक आर्टिकल में एक्सप्लेन किया जा रहा है। तो देखते हैं कि जो हमारी हेडिंग है वो आखिर किस टाइप का कंटेंट है। हेडिंग के ऊपर राइट क्लिक करते हैं और जैसे ही हम इंस्पेक्ट बटन पर क्लिक करेंगे, ये हमारा H2 है, राइट। स्ट्रॉन्ग यहाँ पर जो लिखा हुआ एलिमेंट, ये इसको बोल्ड बनाने के लिए है, बट जो ये एलिमेंट है, जो टेक्स्ट है हमारा, वो एक H2 element है। ओके, एक बार आते हैं हम नीचे की तरफ। तो यहाँ पर और नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं और हम एक और हेडिंग के ऊपर राइट क्लिक करके अगर इंस्पेक्ट बटन पर क्लिक करेंगे तो फिर से हमें पता लगेगा कि ये क्या है, H2 element है, राइट। इस page का पर्पस है वेट लॉस के लिए डिटॉक्स ड्रिंक के बारे में इन्फॉर्म करना। इन्फॉर्मेशन में क्या आ सकता है, क्या है डिटॉक्स ड्रिंक, इसको कैसे बनाना है, कब पीना है और इसके क्या बेनिफिट है। ये मोटा मोटे चार हेडिंग आपकी बन जाती हैं, राइट। सो इन्हीं चार हेडिंग्स को उन्होंने H2 के अंदर स्ट्रक्चर कर दिया, आपके कंटेंट की जो शेप थी वो डिसाइड हो जाती है। इसके बाद आते हैं H3 पर। हर एक H2 के नीचे कम से कम दो H3 elements का होना जरूरी होता है। इससे H2 element जो भी आपकी हेडिंग है उसको एक्सपैंड करने में हेल्प मिलती है। लेट से कि आपने H2 नाम का एक एलिमेंट रखा है, अगर आपके आर्टिकल में पांच H2 हैं तो ऑब्वियसली उसके अंदर जो कंटेंट आ रहा है उसको आपको और ज्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत है, उसको ज्यादा ब्रेक डाउन करने की जरूरत है ताकि उसे यूजर समझ सके। तो इसीलिए एक H2 element के साथ में कम से कम मिनिमम मिनिमम दो H3 elements का होना जरूरी है। दो से चार, दो मिनिमम और चार मैक्सिमम। चार से ज्यादा अगर आप H3 कर रहे हैं तो उसका मतलब अगेन यही हो जाता है कि आपका जो H2 element है वो बहुत ज्यादा वाइड है, उसको आपने टू द point नहीं रखा है।
अगर SEO प्रैक्टिस की बात करें तो आपको H3 elements में उन क्वेश्चनर्स को यूज करना चाहिए जिसको लोग एक्चुअली में गूगल पर सर्च कर सकते हैं। सो, अभी हमने थोड़ी देर पहले H2 के एग्जांपल में देखा था अपना ये डिटॉक्स वाला page, राइट। इस डिटॉक्स वाले page में हमने देखा था कि ये जो एक पार्ट है डिटॉक्स वाटर क्या होता है, detox water for weight loss, ये हमारा H2 था, राइट। नाउ इसके अंदर ही बहुत सारी सब हेडिंग्स हैं, राइट। डिटॉक्स वाटर क्या होता है, तो ये कितने टाइप का होता है ये भी इसी पार्ट में बताया जाएगा। एप्पल साइडर विनेगर टाइप का भी होता है, grapefruit and mint water होता है, lemon lime and cumin water type का होता है। I don't know, मुझे इतना नहीं पता डिटॉक्स ड्रिंक के बारे में, बट अगर आर्टिकल में लिखा है सही होगा, हम वेब के स्ट्रक्चर के पर्पज से देख रहे हैं, राइट। इसी तरीके से सिमिलर बहुत सारे टाइप है यहाँ पर। अगर हम और नीचे की तरफ आ जाएं तो दूसरी हमारी हेडिंग थी how to make detox water for weight loss. तो इस detox water for weight loss वाली इस हेडिंग के जो बहुत सारे पार्ट हो सकते हैं, कैसे बनाना है, पहले आपको राइट कॉम्बिनेशन सेलेक्ट करना पड़ेगा, फिर इसके बाद इंग्रेडिएंट्स को प्रिपेयर करना पड़ेगा, फिर इसके बाद इंग्रेडिएंट्स को कंबाइन करना है, पानी डालना है, स्वादानुसार नमक डालना है। ये सारी जितनी भी चीज़ें हैं, जितने भी स्टेप्स हैं, इन सबको सब हेडिंग्स में डिवाइड कर लिया गया। और अगर हम इसको राइट क्लिक करके देखें तो हम हंड्रेड परसेंट श्योर कि ये सब हेडिंग H3 होगी, H3, राइट। ये क्या है, राइट क्लिक करते हैं H3, राइट। इसके बाद और क्या है, राइट क्लिक करेंगे H3। और ये मेरा लिखा हुआ आर्टिकल नहीं है, हमारी कंपनी का नहीं है, हमारे क्लाइंट का नहीं है, एब्सोल्युटली वाइल्ड। आप किसी भी रैंकिंग page को जब जाकर देखेंगे तो वहां पर आप पाएंगे अपने आप कि नेचुरली कंटेंट को स्पेस आउट किया गया, राइट। Page का topic detox water weight loss के लिए यूज किया जा सकता है। आर्टिकल का मेन कंटेंट क्या हो गया कि क्या होता है, इससे फायदा होता है या नहीं होता है, कितने टाइप का होता है, इसको बनाना कैसे है, कब पीना है, एंड then इसके बाद इसके दूसरे फायदे क्या हो सकते हैं। ये हमारी H2 headings हो गई। और कैसे बनाना है इसके जब स्टेप्स हम एक्सप्लेन करेंगे तो फिर आपके H3 elements भी आपको मिल गए। तो अगर आप नेचुरली सोचें अपने कंटेंट को तो आपको हमेशा H1, H2, H3 तीनों के बारे में कंटेंट मिल जाएगा, आइडिया मिल जाएगा, राइट। नाउ अभी तक आप सोच रहे होंगे कि मैंने H1 की बात कर ली, H2 की बात कर ली, H3 की बात करी, लेकिन 4, 5, 6 की बात क्यों नहीं कर रहा हूँ? वेल, अगर आपके page पर कहीं पर भी बुलेट पॉइंट लिस्ट यूज की जा रही है तो वहां पर आप H4 को यूज कर सकते हैं, बट उसके अलावा H4, 5, 6 elements को यूज करने की जरूरत नहीं है। इतनी ज्यादा हेडिंग्स आपके page को बहुत ज्यादा डाइवर्सिफाई कर सकती हैं और उससे यूजर्स के भटकने के, page के छिटक जाने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। इसीलिए मेरा सजेशन हमेशा ये है कि H1, 2, 3 बस इतने तक में काम चला लेना चाहिए। H4, 5, 6 इनको आप या तो बड़े-बड़े बुक राइटर्स हैं उनको यूज़ करने के लिए छोड़ दें, या फिर जो नए SEOs हैं जिन्होंने अभी तक ये वाला वीडियो नहीं देखा है उनको यूज़ करने के लिए छोड़ दें। आपको अपने page पर H1, 2, 3 बस यहीं तक लिमिट में रह जाना है। अगर आपका बुलेट पॉइंट कोई है स्ट्रॉन्ग जिसको आप दिखाना चाहते हैं तो आप उसे H4 में दिखा सकते हैं, अदरवाइज कहीं पर भी आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो H one two three सिर्फ इतने एलिमेंट्स को अगर आप अपने पेज पर साथ लेते हैं, अच्छे तरीके से यूज कर लेते हैं, तो आपके पेज का जो कंटेंट है वो अपने आप उसका स्ट्रक्चर अच्छा हो जाएगा। सो अगर आपका heading tags अच्छा है तो आपका कंटेंट अपने आप सही फॉर्मेट हो जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और OnPage SEO के एलिमेंट के साथ में। तब तक के लिए प्रैक्टिस करते रहिए और इस सीरीज को पूरा देख लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much watching this video. My name is Amit Tiwari from Amit Tiwari dot net and I will see you next time. Take care.